नमस्ते, आपने सप्लायर टैब पूरा कर लिया है और आइटम्स टैब में प्रविष्टियों को शुरू करने के लिए तैयार हैं। इस टैब में आप दर्ज करें या निम्नलिखित से संबंधित जानकारी देख सकते हैं। Line number, item number, supplier item, description, PIUOM, unit price, quantity, tax options, tax amount, tax details, amount. Add row icon पर क्लिक करें। एक आइटम जोड़ने के लिए सर्च आइकॉन पर क्लिक करें। पॉपअप प्रकट होता है और उपलब्ध आइटम्स की सूची दिखाता है। एक आइटम का चयन करें। वैकल्पिक रूप से, यदि आप आइटम कोड जानते हैं तो आप दर्ज कर सकते हैं। याद रखें, यह आइटम्स मास्टर में उपस्थित होना चाहिए। आप भी सप्लायर के अनुसार आइटम का नाम देख सकते हैं। आइटम का चयन करने पर आप देख सकते हैं कि डिस्क्रिप्शन भर जाता है। आइटम डिटेल्स मास्टर के अनुसार आइटम के बारे में विवरण दिखाता है। परचेज इनवॉइस के लिए माप की इकाई का चयन करें। प्रति आइटम के मूल्य को दर्ज करें। आइटम्स की मात्रा को दर्ज करें। निम्नलिखित टैक्स ऑप्शंस प्रत्येक आइटम के लिए प्रदान की जाती है। Document, line, custom, no tax. आपने हेडर सेक्शन में डॉक्यूमेंट स्तर टैक्स चयन किया है तो वही इस आइटम के खिलाफ लागू किया जाता है। टैक्स विकल्प के नीचे कंप्यूटर टैक्स राशि दिखाया गया है। टैक्स के विवरण टैक्स समूह के अनुसार दिखाया जाता है या टैक्स कोड हेडर सेक्शन में चयनित है। डिस्काउंट शामिल हुआ कंप्यूटेड वैल्यू दिखाया गया है। क्वांटिटी और यूनिट प्राइस के कंप्यूटेड आधार पर राशि एक आइटम के कुल मूल्य को दिखाता है। आप एक पंक्ति को जोड़कर अधिक आइटम जोड़ सकते हैं। जब आप प्रविष्टियों को पूरा करते हैं, आप टेबल के ऊपर दिखाए हुए वस्तुओं के कुल मूल्य को देख सकते हैं। यह आइटम टैब में सभी प्रविष्टियों को पूरा करता है। अब आप परचेज इनवॉइस डॉक्यूमेंट पोस्ट कर सकते हैं। अब आपने एक परचेज इनवॉइस डॉक्यूमेंट बना लिया है।